Hello everyone. Today we will discuss inverse variation. हम लोग डिस्कस करेंगे inverse variation जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है to understand because this will help you to solve word problems easily. आप जो स्ट्रगल करते हो वर्ड प्रॉब्लम्स के अंदर कि मल्टीप्लाई करें, डिवाइड करें, फिर मल्टीप्लाई करें या फिर डिवाइड करें, so all those problems will vanish, वो खत्म हो जाएँगी अगर आप क्लियरली समझ लोगे कि inverse variation क्या होता है। ठीक है, so let's start by taking a look at few examples. कुछ एग्जांपल्स देखेंगे और उससे हम समझने की कोशिश करेंगे कि inverse variation होता क्या है। ठीक है, सब तैयार है? तो सबसे पहला जो हम एग्जांपल लेंगे वो है ट्रैवलिंग का। इमेजिन करो कि आपको दिल्ली से मुंबई जाना है। ओके, कहां जाना है आपको? दिल्ली से मुंबई। तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं दिल्ली से मुंबई जाने के लिए। आप प्लेन से जा सकते हो, ट्रेन से जा सकते हो, बस से जा सकते हो, कार से जा सकते हो, साइकिल से जा सकते हो, और अगर आप चाहो तो पैदल भी जा सकते हो, राइट? तो बहुत सारे तरीके हैं। So we will take a look at few of those methods. और फिर हम देखेंगे किसमें कितना टाइम लग रहा है, किसमें ज्यादा टाइम लगता है, किसमें कम टाइम लगता है। ठीक है, तो सबसे पहला तरीका जो हम लोग देखेंगे दैट इज बाय ट्रेन, कि अगर हम ट्रेन से जाएँ दिल्ली से मुंबई तो क्या होगा। तो ट्रेन की टिपिकल स्पीड होती है कि भैया वो करीब करीब 100 किलोमीटर पर आवर कवर कर लेती है। ठीक है, तो अगर वो 100 kilometre per hour distance cover करती है तो वो मोर और लेस 16 आवर्स लेगी टू रीच मुंबई। दिल्ली से मुंबई पहुँचने में वो करीब करीब 16 घंटे का टाइम लेगी। ठीक है, तो ये एक तरीका हुआ कि हम ट्रेन में बैठे, स्टेशन गए, हम ट्रेन में बैठे और ट्रेन में बैठकर हम दिल्ली से बॉम्बे पहुँच गए। ठीक है, तो ये एक तरीका हुआ। अब देखें दूसरा तरीका। तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि हम बोले कि नहीं, मेरे को ट्रेन की जर्नी पसंद नहीं है, मेरे को तो रोड ट्रिप पसंद है, so let's go by bus. तो अगर हम एक शानदार लग्जरी बस में बैठ जाते हैं और उस बस से हम जाते हैं मुंबई, अब बस की स्पीड तो ट्रेन की स्पीड से थोड़ी कम होती है, राइट? तो हम मान लेते हैं बस की स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर, यानी एक घंटे में 50 किलोमीटर कवर करेगी। और ट्रेन कितनी कवर कर रही थी? 100 किलोमीटर पर आवर। तो आपको क्या लगता है कौन ज़्यादा टाइम लेगी, ट्रेन कि बस? ट्रेन ज़्यादा स्पीड से जा रही थी, बस कम स्पीड से जा रही है। तो मेरे हिसाब से तो बस ज़्यादा टाइम लेगी क्योंकि वो कम स्पीड से जा रही है, राइट? आपको एक जगह से दूसरी जगह पे जाना है, आप पैदल जाओगे तो ज़्यादा टाइम लोगे, दौड़ के जाओगे, ज़्यादा स्पीड में दौड़ के जाओगे तो कम टाइम लोगे। तो सेम ट्रेन ज़्यादा स्पीड से जा रही है तो कम टाइम लेगी और बस थोड़ी कम स्पीड से जा रही है तो ज़्यादा टाइम लेगी, राइट? अब तीसरा तरीका क्या हो सकता है? हम बोलेंगे हमको एक्सरसाइज करना बहुत पसंद है और मेरे पास टाइम ही टाइम है, तो मैं बोलूँगा चलो मैं अपनी साइकिल उठाता हूँ और साइकिल से जाते हैं मुंबई। आप सोच सकते हो साइकिल से मुंबई जाना, पर चलो भाई किसी ने सोचा। So he took a cycle and started for Mumbai. अब बेचारे साइकिलिस्ट की स्पीड केवल 10 किलोमीटर पर आवर, ये 10 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा वन आवर में। तो आपको क्या लगता है ये ट्रेन से जल्दी पहुँच जाएगा या बस से जल्दी पहुँच जाएगा? नहीं ना, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत कम है, तो ये और भी ज़्यादा टाइम लेगा, राइट? तो मैं तीन एग्जांपल देखे, ट्रेन से, बस से और साइकिल से। ट्रेन की स्पीड सबसे ज़्यादा, सबसे कम टाइम, बस की स्पीड उससे कम तो थोड़ा ज़्यादा टाइम, और साइकिल की स्पीड तो और भी कम तो और ज़्यादा टाइम। अब आप पैदल भी जा सकते हो तो और ज़्यादा टाइम ले लोगे, या आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है तो आप प्लेन ले लो तो दो घंटे में पहुँच जाओगे, राइट? तो ये सारा हमने एग्जाम्पल डिस्कस करा। इसका inverse variation से क्या मतलब है? What relation does this example have with inverse variation? तो चलिए देखें। चलो इस क्वेश्चन का तो आपने मेरे को आंसर दे दिया, which will take longest time to reach. आपने बोल दिया साइकिल वाले को बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, ठीक। अब इसमें ध्यान से देखो, अगर आप देखोगे ट्रेन की स्पीड कितनी है 100, और उसने कितना टाइम लिया 16 आवर्स। बस की स्पीड उससे कम हो गई, तो उसने ज़्यादा टाइम लिया राइट स्पीड कम हो गई तो उसने टाइम ज़्यादा लिया। साइकिल की स्पीड और कम हो गई तो उसने और ज़्यादा टाइम लिया राइट क्लियर है ना? देखो, बस की स्पीड 100 थी, वो 16 आवर्स ले रही थी। सॉरी ट्रेन की स्पीड 100 थी तो 16 आवर्स ले रही थी। बस की स्पीड उससे हाफ़ थी तो उसने डबल टाइम ले लिया। साइकिल की स्पीड तो वन टेंथ थी तो उसने टेन टाइम्स टाइम ले लिया। तो इन सब केस में क्या हो रहा है? इन सब केस में अगर आप देखो तो साइकिल से बस की स्पीड बढ़ रही है, बस से ट्रेन की स्पीड बढ़ रही है, राइट? जब हम साइकिल से बस पे जा रहे हैं या बस से ट्रेन पे जा रहे हैं तो स्पीड बढ़ रही है। पर टाइम टेकन क्या हो रहा है? टाइम टेकन कम हो रहा है, राइट? जी, अगर स्पीड बढ़ती है तो टाइम कम, स्पीड और बढ़ी तो टाइम और कम। मतलब जैसे सीसॉ में होता है कि अगर एक चीज़ ऊपर जा रही है तो दूसरी चीज़ नीचे आती है, तो सेम चीज़ यहाँ पर हो रही है कि अगर मेरी स्पीड इंक्रीज हो रही है तो टाइम डिक्रीज हो रहा है, अगर मेरी स्पीड डिक्रीज हो रही है तो टाइम इंक्रीज हो रहा है। तो इस वेरिएशन को हम बोलते हैं inverse variation, जहाँ पर दो चीज़ें हैं जैसे स्पीड और टाइम, तो अगर एक बढ़ता है और दूसरा नीचे जा कम होता है तो उसे हम बोलते हैं inverse variation, यानी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं, जैसे सीसॉ में होता है, एक चीज़ ऊपर तो दूसरी नीचे, वो नीचे तो दूसरी ऊपर। मतलब ये ये मतलब दोस्त नहीं है, ये बेसिकली दुश्मन है कि एक लेफ़्ट जाएगा तो ये राइट जाएगा। तो inverse variation में when value of one quantity increases then the value of other quantity decreases. Clear है? Increase, decrease, decrease, increase. Okay? चलो एक और एग्जांपल देख लेते हैं। मानो कि मुझे एक कुआँ खोदना है, I have to dig up I have to dig up a well. तो मैंने तीन वर्कर्स को बुलाया और ये तीन वर्कर्स बोलते हैं कि मुझे बारह हमें बारह दिन लगेंगे, we will take twelve days to complete the work. अब मुझे बहुत जल्दी है, नहीं मुझे तो काम जल्दी फिनिश करना है, तो मैं क्या करूँगा? क्या मैं वर्कर्स बढ़ाऊँगा कि कम करूँगा? ऑब्वियसली मैं वर्कर्स बढ़ा दूँगा। तो अब मैंने कितने वर्कर्स कर दिए? छह वर्कर्स, डबल कर दिए।
तो अब आपको क्या लगता है? टाइम छह वर्कर्स कम लेंगे कि थ्री वर्कर्स कम लेंगे? अगर तीन वर्कर बारह दिन में कंप्लीट कर रहे थे तो छह वर्कर्स बारह दिन में कंप्लीट करेंगे, चौबीस दिन में कंप्लीट करेंगे कि छह दिन में कंप्लीट करेंगे? क्या बता सकते हो? ऑब्वियस सी बात है, तीन लोग अगर बारह दिन लेते तो छह छह वर्कर उससे कम टाइम ही लेंगे, उसका आधा ही लेंगे, क्योंकि हमने वर्कर बढ़ा दिए तो टाइम हाफ़ हो जाएगा, राइट? तो अगेन क्या हो रहा है कि जैसे जैसे मेरे वर्कर बढ़ रहे हैं, जो टाइम टेकन है वो कम हो रहा है, राइट? अगेन अगर मेरे वर्कर बढ़ रहे हैं तो जो टाइम टेकन है वो कम हो रहा है। मतलब फिर दोनों उल्टा जा रहे हैं, एक लेफ़्ट तो दूसरा राइट। समझ में आया? वर्कर्स मेरे बढ़े, थ्री से सिक्स हो गए, टाइम मेरा कम हो गया। वर्कर मेरे और बढ़ गए, टाइम मेरा और कम हो गया। या उल्टा देखें तो वर्कर मेरे कम हुए, टाइम मेरा बढ़ गया। ठीक? तो again if one thing increases other thing is decreasing, और if one thing decreases other thing is increasing, opposite. So this is an example of inverse variation और inverse proportion. Inverse का मतलब ही होता है उल्टा, राइट? चलो एक फाइनल एग्जांपल और लेते हैं एंड I am sure उसके बाद आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होगा। चलो अब मेरे पास बहुत सारी नूडल्स हैं, मैंने नूडल्स बनाई, बहुत ज़्यादा नूडल्स बन गए। तो अगर चार लोग खाने वाले हैं तो इतनी नूडल्स है कि वो 16 दिन तक, 16 डेज़ तक they can keep eating these noodles, right? मैंने इतनी नूडल्स बनाई कि four people eat daily, then they will take 16 days to finish these noodles. अगर चार लोग रोज खाते हैं नूडल्स को तो भी उन्हें कितने डेज़ लगेंगे फिनिश करने में? 16 डेज़। ठीक है, अब क्या हुआ? अब इन चारों के चार फ्रेंड्स और आ गए, तो टोटल कितने लोग हो गए? आठ। तो अब मेरे को ये बताओ, क्या ये आठ लोग इस नूडल्स को अगर डेली खाते हैं तो 16 डेज़ में फिनिश करेंगे, 16 डेज़ से ज़्यादा लेंगे या 16 डेज़ से कम लेंगे?
आप सब सोचोगे इतना सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहे हैं सर। अरे ऑब्वियस है, अगर मैंने नंबर ऑफ़ पीपल बढ़ा दिए तो डबल कर दिए तो ऑब्वियसली वो आधे दिन में कंप्लीट कर लेंगे। 16 डेज़ की बजाय 8 डेज़ में कंप्लीट कर लेंगे, राइट? ठीक है ना? अगर आप अकेले कोई चीज़ खाते हो, आप 10 दिन में फिनिश करते हो, पर आपके भाई बहन भी सब उस चीज़ को खाने लग जाएँ, तो वो तो 10 दिन क्या दो दिन में फिनिश कर दोगे आप लोग, राइट? तो अगेन क्या हो रहा है, आओ देखें तो क्या हो रहा है इसके अंदर। अगेन जब हमारे चार लोग थे तो उन्होंने 16 डेज़ लिए कंप्लीट करने में नूडल्स को, मैंने लोग बढ़ा दी, डबल कर दिए, तो ऑब्वियसली वो नूडल्स उसके आधे टाइम में कंप्लीट हो जाएगी। पहले 16 डेज़ लग रहे तो अब 8 डेज़ में कंप्लीट हो जाएगी। तो अब आठ लोग आठ दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। फिर मैंने नंबर ऑफ़ पीपल बढ़ा दिए, मैंने फिर से नंबर ऑफ़ पीपल डबल कर दिए, तो अब वो जो आठ दिन में कंप्लीट हो रही थी वो चार दिन में ही कंप्लीट हो जाएगी, राइट? तो अगेन क्या हो रहा है, जैसे जैसे हमारे नंबर ऑफ़ पीपल्स बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं ना, चार से आठ, आठ से सोलह, four to eight, eight to sixteen, number of days are decreasing, sixteen to eight, eight to four, right? Number of people बढ़ रहे हैं, टाइम कम हो रहा है। अगेन एक लेफ़्ट जा रहा है, दूसरा राइट जा रहा है, एक बढ़ रहा है, दूसरा कम हो रहा है। उल्टा देखें, मैं ऐसे जाता हूं, मैं नंबर ऑफ़ पीपल्स कम कर रहा हूं, 16 टू 8, 8 टू 4, तो डेज में क्या हो रहा है, डेज बढ़ रहे हैं, 4 to 8, 8 to 16, right? तो अगेन क्या हो रहा है, नंबर ऑफ़ पीपल और टाइम ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, सी सॉ की तरह। अगर नंबर ऑफ़ पीपल बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ़ पीपल बढ़ रहे हैं, तो नंबर ऑफ़ डेज कम हो रहे हैं। One is increasing, other is decreasing, one is decreasing, other is increasing. तो अगेन कैसा वेरिएशन है दोनों में, क्या रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है, उल्टा रिलेशन है, एक बढ़ेगा दूसरा कम होगा। क्लियर? तो ये सारे एग्जाम्पल के अंदर हमने देखा था कि जो दो चीजें हैं, जैसे इसमें नंबर ऑफ़ पीपल और टाइम उल्टे मूव कर रहे थे, नंबर ऑफ़ वर्कर्स और time taken to finish the work उल्टा मूव कर रहा था, नंबर ऑफ़ वर्कर्स बढ़ जाएँगे तो टाइम टेकन कम हो जाएगा, स्पीड बढ़ रही थी तो टाइम कम लग रहा था, स्पीड कम हो रही थी तो टाइम ज़्यादा लग रहा था। तो तीनों एग्जाम्पल में हमने दो चीज़ें कंपेयर करी और दोनों के बीच का वेरिएशन में देखा उल्टा हो रहा था, राइट। तो इस तरह के वेरिएशन को हम लोग बोलते हैं inverse variation. क्या बोलते हैं? Inverse variation. इनवर्स मतलब उल्टा, तो उल्टा रिलेशनशिप है दोनों में, एक बढ़ेगा दूसरा कम होगा। Clear? So this is very important. ये अपोजिट है डायरेक्ट वेरिएशन का। डायरेक्ट वेरिएशन कहां होता है? जहां पर दोनों एक ही डायरेक्शन में चलते हैं, दोनों दोस्त एक ही साथ चलते हैं, एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा, एक कम होगा तो दूसरा भी कम हो जाएगा, एक आगे बढ़ेगा दूसरा भी आगे बढ़ जाएगा, एक पीछे जाएगा दूसरा भी पीछे चला जाएगा। तो वो होता है डायरेक्ट वेरिएशन। ओके, क्लियर है? तो I so I hope you understood the concept of inverse variation. ये है उल्टा variation, increase plus increase and decrease, decrease and increase. और ये एकदम अपोजिट है डायरेक्ट वेरिएशन के, जिसमें increase and increase, decrease and decrease, या तो दोनों चीजें एक साथ आगे बढ़ेंगी या दोनों चीजें एक साथ पीछे बढ़ेंगी, वो डायरेक्ट वेरिएशन। और जिसमें उल्टा होता है, एक आगे दूसरा पीछे, एक ऊपर दूसरा नीचे, वो होता है हमारा inverse variation. So kids, I hope you liked this video and you understood the concept. So thank you for watching, and uh, we will meet soon with some other concept. So till then, goodbye and have a nice time.